अगर आपको टीबी हो गया, आपको उससे कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। टीबी बिल्कुल ठीक होने वाला बीमारी है। मैं छोटा सा चीज़ आपको बताता हूँ टीबी क्यों आता है, कैसे फैलता है और इसके इलाज क्या है और कितना दिन का इलाज होता है। टीबी एक बैक्टीरिया के दौरान आता है। लोग जो क्लोज स्पेस में रहते हैं उसमें एक टीबी पेशेंट होता है जो कांसता है, जिसका ड्रॉपलेट इन्फेक्शन बोला जाता है, जो बाकी लोग इनहेल करते हैं, जिससे उनको इन्फेक्शन होने का खतरा होता है। इंडिया में सौ लोग होता है, नब्बे लोग टीबी के बैक्टीरिया के साथ कांटेक्ट पे आते ही आते हैं। बट टीबी बैक्टीरिया कांटेक्ट पे आना और बीमारी करना दोनों अलग अलग चीज़ है। अगर आपका इम्यूनिटी सही रहेगा तो हमारा बॉडी खुद टीबी का बैक्टीरिया मार देते हैं और आपको आगे बीमारी स्टेज में नहीं पहुंचवा देता है। अगर आपका, आपके पास ऐसा कोई कंडीशन है जिसमें आपका इम्यूनिटी कॉम्प्रोमाइज है, जिसमें डायबिटीज़ है या आप टाइम टू टाइम खाना नहीं खाता है या कोई एच I we related बीमारी है आपको, या किसी को कैंसर है, कैंसर का इलाज चल रहा है जिसमें कीमोथेरेपी मिलता है, जिस वजह से उनका इम्यूनिटी कम होता है, इन पेशेंट में टीबी कॉन्टैक्ट से बीमारी होने का चांसेस बढ़ जाता है। ऐसा पेशेंट को नॉर्मल पेशेंट से तीन गुना ज़्यादा रिस्क होता है, इसलिए ये पेशेंट्स को खाली पेट रहना बहुत डेंजरस है। ये खाली पेट नहीं रहना चाहिए, हर वक्त कुछ ना कुछ खाना चाहिए जिससे इनका इम्यूनिटी बने रहेगा और सो that TB का बैक्टीरिया अंदर जाके फैल ना सके। और दूसरी बात है कि टीबी का इलाज करना बहुत आसान है। इलाज के पहले मैं बोलना चाहता हूँ डायग्नोसिस कैसे कंफर्म हो जाता है। जैसा आपका जिस ऑर्गन इन्वॉल्व है, 90% केसेस में आपका फेफड़े इन्वॉल्व होता है जिससे बलगम बनता है। बलगम का जांच भेजा जाता है जिसका बोलता है स्पुटम ए एफ बी, उसमें भी आपको पॉजिटिव आ सकता है जिससे हम इलाज सीधा शुरू कर सकते हैं। अगर आपको दो बार ए एफ बी का जांच हो चुका है और नेगेटिव आ चुका है, इसके बाद हम एक और जांच करते हैं जो गवर्नमेंट सेक्टर में फ्री में मुफ्त में होता है, जिसका नाम बोलते हैं सी बी नेट, जिससे टीबी का बैक्टीरिया का जो डी एन ए है उसको पकड़ता है। सो इवन आपका बॉडी में टीबी का काउंट, बैक्टीरिया का काउंट काफ़ी कम है, फिर भी ये टेस्ट के दौरान हम जल्दी पकड़ लेते हैं। उसमें हमें ये पता चलता है बैक्टीरिया का लोड कितना है, हाई है, मीडियम है, लो है, ये भी पता चलता है। और साथ में एक मेन दवाई है रिफैम्पिसिन, उसका रेजिस्टेंट भी पता चलता है। सो एक ही दिन में दो घंटे में आपको ये पता चलता है आपको बीमारी है या नहीं है और आपको रेजिस्टेंस है या नहीं है। तो इसलिए गवर्नमेंट इस टेस्ट को फर्स्ट लाइन टेस्ट कहा, कहा जाता है। सारी पेशेंट जिसको टीबी का शक है, सब लोग ये टेस्ट ज़रूर करवाना चाहिए। इसके साथ आपको एक बार टीबी पॉजिटिव पता चलेगा, फिर गवर्नमेंट के हिसाब से दो टेस्ट बिल्कुल रिक्वायरमेंट रिक्वायर्ड है, एक है एचआईवी का जांच और दूसरा शुगर के जांच। बिकॉज ये दोनों मरीज में शुगर टीबी जैसे मैंने पहले कहा वो बहुत ज़्यादा दिखता है, इसलिए ये दोनों जांच ज़रूर करते हैं। जैसे हम ये चीज़ करते हैं, फिर इसके बाद हम आपको टीबी का दवाई दिया जाता है जो खाली पेट खाना है आपको। जैसे आप दवाई खाते रहेगा, दो तीन हफ्ते तक आपको तकलीफ ज़रूर रहेगा दवाई का पावर की वजह से आपको झेलने में, बट जैसे तीन हफ्ते होने लग जाएगा आपको सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट दिखना शुरू हो जाएगा, आपको भूख पहले जैसे वापस हो जाएगा, आपको अच्छे से डाइट लेना लेने का चांस मिल जाता है। आपका जो प्राइमरी सिम्टम है जैसे बुखार है, खांसी है, बलगम है, सब कुछ कम होना शुरू हो जाएगा।
उस समय तक हम आपको बोलते हैं अलग से रहने के लिए फैमिली से। जैसा आपका भूख वापस आ जाएगा, फीवर कम होना शुरू हो जाएगा, बलगम कम होना शुरू हो जाएगा, पेशेंट को हम बोलते हैं बा, बाकी फैमिली के साथ रह सकते हैं। और जैसे एक महीने के बाद आपको सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट दिखना शुरू हो जाएगा, बट टीबी के इलाज इंप्रूवमेंट से नहीं जुड़ा होता है। टीबी के इलाज एक फिक्स्ड ड्यूरेशन होता है छः महीने। छः महीने मिनिमम हम खिलाते हैं पेशेंट को, बल्कि दो महीने के बाद दवाई थोड़ा सा कम कर देते हैं हम तो। बट छः महीने पूरा इलाज करते हैं। जैसे इलाज ख़त्म होने लग हो जाएगा, फिर हम आपको सारी जांच फिर से रिपीट करते हैं। आपको बॉडी कैसे रेस्पॉन्ड किया, कितना वेट गेन हुआ, ये सारी चीज़ देख के अगर डॉक्टर को संतुष्टि मिल जाता है दैट आप सेटिस्फैक्टरली रेस्पॉन्ड किया, आपका दवाई बंद बंद किया जाएगा। कभी कभी कुछ कुछ केसेस में हमें लगता है हाँ पूरी तरह से रिस्पॉन्ड नहीं किया, स्पेशली डायबिटिक पेशेंट्स में या कुछ पेशेंट्स में जिसमें इम्यूनिटी कम होता है, उस केस में हम तीन महीना और दे सकते हैं। बट अगर आप अपफ्रंट आपका टेस्ट में रेजिस्टेंस आया, फिर हमारे पास दो ऑप्शन है, या आपको नौ महीने का इलाज देंगे जिसमें पूरा ओरल थेरेपी होता है, बट कुछ कुछ मरीज होता है जिसका लिवर किडनी की वजह से हम पूरा नौ महीने का इलाज नहीं दे पाएंगे, कुछ इंजेक्शन देना पड़ सकता है। उन केसेस में रेजिस्टेंस के दौरान आपका इलाज थोड़ा लंबा चलेगा, जिसमें बीस से छब्बीस महीने तक आपको दवाई लेना पड़ेगा। हम रखें आपका ख्याल।